देखिए आज अर्विंद केजडीवाल जी के निर्देशों पे दिल्ली की सरकार के तमाम मंत्री सडकों पे उत्रे थे बरसात में अगर किसी भी बिटोमेन यानि की तारकोल की सडक पे पानी भरता है तो वो सडक जो है वहाँ पे खराब हो जाती है और इस बार दिल्ली में लंबी बरसातों के चलते कई जगे रोड के अंदर परिशानी है और कोशिश यह है कि अब युद्ध तर पे उन रोडों की मरमत कराई जाए और उसको जो है ठीक किया जाए इसलिए आज मैं और मनीज जी पूर्वी दिल्ली में आये थे और गणेश नगर पटपडगंज और इसके आसपास के इलाके की पीड़ुडी की सड़कों का निरिक्षन हमने पीड़ुडी के अधिकारियों के साथ किया है और उनको निर्देश दिये हैं और कोशिश है कि कुछी दिनों के अंदर ये सड़के ठीक हो जाए देखिए अरविंद केजरिवाल जी जब जेल में थे तो उनके पीछे से सरकार के बहुत सारे काम भारती जनता पार्टी ने एक शड़ेंतर के तहत रोके अब अरविंद केजरिवाल जी बाहर आ गए है और दिल्ली के तमाम कामों के अंदर रफ्तारानी शुरू हो गई है मुझे लगता है जल्द ही ये सारी सड़के भी ठीक कर दी जाएगी देखिए हमारा लक्षी ये है कि अक्टूबर के महीने के अंदर ये सड़के ठीक हो जाएगे आज अरविंद केजरिवाल जी के निर्देश पर मैंने और मंत्री सौरभ भारत्वा जी ने पूरवी दिल्ली की कुछ सड़कों का निरिक्षिन किया है उनका जाहिजा लिया है और देखा है कि कई सड़कें खराब हैं कहीं कुछ काम हो रहा था कोई पाइपलाइन डलनी थी तो 7-8 महीने से वो खुदी पड़ी है कहीं गड़े हो गए हैं तो वो परहे नी गए हैं पुरानी हो गई है सड़क तो ये अब इसको ठीक किया जाएगा इस सड़क को भी जल्दी ठीक किया जाएगा जिस तरह से पूरी दिल्ली में गीजेपी वालों ने सड़कों की हालत खराब किये दिल्ली के लोगों को परिशान करने के लिए उन्होंने इस तरह का माहौल बनाया इस तरह की काम रोक गए लोगों को परिशान करने के लिए काम रोके लेकिन अब केज़िवाल जी आ गए है अब ये काम भी होगा ये सड़क भी जल्दी ठीक हो जाएगी और और काम भी जल डाला और ये काम रोकती है, आज इस इस इलाके के लोग परिशान हैं, लेकिन अब केज्रिवाल जी आगे हैं, उन्होंने मुक्यमंत्री आतिशी जी को कहा है कि दिल्ली की सारी सड़कों को ठीक कराएं, सारे मंत्रियों को कहा है कि वो युद्धिस्तर पर सड़क पर काम करें और सड़कों को ठीक कराने पर काम करें, आस और भारतवाजी पूरी दिल्ली में मेरे साथ में हैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि अब केज्रिवाल जी ने जब बीडा उठा लिया है तो दिल्ली की सड़कें ठीक हो जाएंगी, बीजेपी की बहुत कोशिश थी कि सड़कों कोट ने कहा कि नहीं दिल्ली के चुने हुए मुख्य उंतरी के पास पावर्स होंगी तो ओडनेस ले आए, फिर भी काम नहीं रुकें, फिर भी केज्रिवाल जी काम करते रहे, अब जब हर तरह से काम करते रहे तो फिर इनों ने केज्रिवाल जी को जेल में डाला, और जे झाल झाल